Good morning students, my name is Anirudh and I am from Adarsh Senior Secondary School Khai Shergarh. तो हमारी टेंथ क्लास की साइंस का चैप्टर सेकंड चल रहा है। इसकी ऑलरेडी दो वीडियो हो चुकी हैं, आज वीडियो थर्ड है। तो हम कर रहे थे एसिड्स की रिएक्शन, ठीक है। पीछे के वीडियो जो हमने किया है कि एसिड और बेस क्या होते हैं, इंडिकेटर्स क्या होते हैं। इसके अलावा एसिड्स की बेस के साथ रिएक्शन की है, मेटल ऑक्साइड के साथ की है, एसिड की मेटल के साथ रिएक्शन की है, ठीक है। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है एसिड की रिएक्शंस, ठीक है, जो बाकी रह गई हैं। और इसके अलावा हम करेंगे बेस की रिएक्शन, यानी कि जो क्षार जो हैं उनकी क्या-क्या अभिक्रियाएं हैं वो हम करेंगे। हमारा सबसे पहला टॉपिक है reaction of acid with metal carbonates, यानी कि अम्लों की धातु कार्बोनेट के साथ अभिक्रिया। तो क्या होता है जब भी कोई जो एसिड है वो मेटल कार्बोनेट के साथ रिएक्ट करता है, तो इसका एग्जांपल देखिए Na2CO3, जो कि एक प्रकार का मेटल कार्बोनेट है, यानी कि सोडियम कार्बोनेट जिसको हम कहते हैं, ठीक है। इसके अलावा हमने एक एसिड ले रखा है हाइड्रोक्लोरिक एसिड। तो जब भी इनकी रिएक्शन होती है, यानी कि जब भी एसिड की मेटल कार्बोनेट के साथ रिएक्शन होती है, धातु की धातु कार्बोनेट के साथ अभिक्रिया होती है, तो क्या बनता है, साल्ट की फॉर्मेशन होती है, वाटर बनता है और कार्बन डाइऑक्साइड गैस की फॉर्मेशन होती है, ठीक है। यानी कि एक लवण बनेगा, जल बनेगा और कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है, ठीक है। तो ये अभिक्रिया आप अच्छे से देख लीजिए, यानी कि ये रिएक्शन जो है वो अच्छे से देख लीजिए कि जब भी किसी अम्ल की धातु कार्बोनेट के साथ अभिक्रिया होती है तो क्या बनता है, लवण बनता है, जल बनता है और कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनती है, ठीक है। सेकेंड रिएक्शन है एसिड की विद मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट, ठीक है, यानी कि अम्ल की धातु हाइड्रोजन कार्बोनेट के साथ अभिक्रिया है। तो एग्जाम्पल देखिए NaHCO3, ये एक प्रकार का मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट है। सोडियम, जिसका नाम है सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, ये हमने एक एसिड ले रखा है हाइड्रोक्लोरिक एसिड, ठीक है। क्या होता है, सेम साल्ट बनेगा, यानी कि लवण की फॉर्मेशन होगी, ठीक है, और जल बनेगा, यानी कि वाटर की फॉर्मेशन होगी, और प्लस कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनेगी, ठीक है। तो दोनों में सेम है, धातु कार्बोनेट के साथ या धातु हाइड्रोजन कार्बोनेट के साथ जब अभिक्रिया होती है तो क्या बनता है, लवण बनता है, जल बनता है और कार्बन डाइऑक्साइड की गैस जो है उसकी फॉर्मेशन होती है, यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस भी बनती है। तो दोनों की अभिक्रियाएं तकरीबन सेम है, तो इनको आप अच्छे से कर लीजिएगा। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो है बेस की रिएक्शन है, ठीक है। तो रिएक्शन ऑफ बेस यानी कि क्षार जब अभिक्रियाएं करते हैं, जो पीछे के हमारे टॉपिक हैं उनके अंदर हमने एसिड की रिएक्शंस की हैं, अब हम कर रहे हैं बेस की, यानी कि क्षार जिनको हम कहते हैं। तो बेस की रिएक्शन है विद मेटल, धातु के साथ क्षार की अभिक्रिया। तो generally all metals do not react with bases. तो क्या होता है कि जितनी भी धातुएं होती हैं वो ज़्यादातर क्या है कि बेस के साथ अभिक्रिया नहीं करती है, यानी कि क्षार के साथ अभिक्रिया उनकी नहीं होती है। लेकिन कुछ एक धातुएं ऐसी हैं जो अभिक्रिया कर लेती हैं।
तो यहाँ पे हमने एक एग्जांपल लिया है NaOH ये एक प्रकार का क्षार है, ठीक है, यानी कि बेस है जिसका नाम है सोडियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है। और ये हमने एक मेटल ले रखा है, यानी कि एक धातु ले रखी है जिंक। तो किसकी फॉर्मेशन होती है? तो सेम जैसे कि हमने एसिड के केस में किया था, क्या बनता था एसिड के केस में कि जब भी एसिड मेटल के साथ अभिक्रिया करता है, रिएक्शन करता है, तो क्या बनता है? साल्ट प्लस हाइड्रोजन गैस की फॉर्मेशन होती है। सेम वैसे ही जब भी कोई मेटल, ज़्यादातर तो मेटल रिएक्शन करते ही नहीं है बेस के साथ, लेकिन जिनकी रिएक्शन होती है वो भी क्या बनाते हैं, वो भी साल्ट की फॉर्मेशन करते हैं और प्लस हाइड्रोजन गैस बनती है, ठीक है। तो सेम है जैसे कि यहाँ पे हमने एक बेस ले रखा है, एक क्षार ले रखा है सोडियम हाइड्रोक्साइड, और एक मेटल ले रखी है, तो जब रिएक्शन होती है तो क्या बनता है? Sodium zincate N A two Z N O two, ठीक है, और प्लस क्या बनेगी? Hydrogen gas. Second, reaction of base with non metallic oxide. जैसे कि हमने मेटालिक ऑक्साइड्स की रिएक्शन की थी, यानी कि मेटालिक जो धात्विक ऑक्साइड होते हैं उनकी अभिक्रिया की थी एसिड के साथ, यहाँ पर है नॉन मेटालिक ऑक्साइड यानी कि अधात्विक ऑक्साइड की अभिक्रिया बेस के साथ, ठीक है। तो क्या होता है जब भी बेस और नॉन मेटालिक ऑक्साइड यानी कि क्षार और अधात्विक ऑक्साइड की अभिक्रिया होती है तो साल्ट और वाटर की फॉर्मेशन होती है, ठीक है, यानी कि लवण और जल बनते हैं। तो एक एग्जांपल देख लेते हैं। सी ए ओ एच टू, ये क्या है? एक प्रकार का क्षार है, ठीक है, यानी कि बेस है जिसका नाम है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, और जनरली हम इसको क्या बोल देते हैं? लाइम वाटर, ठीक है, यानी कि चूने का जो पानी होता है, चूने का जो जल है, तो ये इसका हिंदी में नेम है लाइम वाटर, हम इसको जनरली इंग्लिश में कह देते हैं। साइंटिफिक जो इसका नेम है वो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है। फॉर्मूला आपको नज़र आ रहा है सी ए ओ एच टू। तो ये एक नॉन मेटालिक ऑक्साइड है, ठीक है, यानी कि अधात्विक ऑक्साइड है, कार्बन डाइऑक्साइड। क्या बनेगा? लवण प्लस जल की जल बनेगा, ठीक है। तो ये एक प्रकार का साल्ट है यानी कि लवण है C A C O three calcium carbonate, और प्लस क्या बन रहा है? जल बन रहा है, यानी कि वाटर की फॉर्मेशन हो रही है। अब क्या होता है जब भी हम बेस को वाटर के अंदर डिसॉल्व करते हैं तो एसिड को जब वाटर के अंदर हमने डिसॉल्व किया था, ठीक है, तो उस केस में क्या बना था? Hydronium ion H three O positive, ठीक है। तो इसकी फॉर्मेशन हुई थी जब हमने एसिड को यानी कि जब किसी अम्ल को हमने जल के साथ मिलाया था तो क्या बनते हैं? एच थ्री ओ पॉजिटिव यानी कि हाइड्रोनियम आयन बनते हैं। लेकिन जब भी हम किसी बेस को वाटर के साथ डिसॉल्व करते हैं, यानी कि जब भी किसी क्षार को जल में घोलते हैं या मिलाते हैं, ठीक है, तो क्या बनते हैं? हाइड्रोक्साइड आयन बनते हैं, ठीक है।
कौन से आयन बनेंगे? हाइड्रोक्साइड आयन। तो एसिड के केस में यानी कि अम्ल के केस में बन रहे थे हाइड्रोनियम आयन, ठीक है। लेकिन जब भी किसी बेस को यानी कि क्षार को हम जल के साथ मिलाते हैं तो क्या बनता है? हाइड्रोक्साइड आयन। तो देखिए हमने एक बेस ले रखा है NaOH sodium hydroxide, ठीक है, और हम किसमें मिला रहे हैं इसको? जल के साथ मिला रहे हैं, यानी कि इसको वाटर के अंदर डिसॉल्व कर रहे हैं, तो क्या बन रहा है? हाइड्रोक्साइड आयन, ठीक है। तो हाइड्रोक्साइड आयन की फॉर्मेशन होती है। तो कल हम करेंगे पीएच स्केल, ठीक है। इसके अलावा डेली लाइफ के अंदर एसिड का क्या रोल है, इसके अलावा हम करेंगे फिर साल्ट के बारे में। तो आज के लिए बस इतना ही, और इस टॉपिक से रिलेटेड जितने क्वेश्चन हैं वो आपको वीडियो के लास्ट में मिल जाएंगे। Thank you.